Levels of government. So now we know that government does a lot of works. So government जो है वो बहुत सारे कामों को करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, उसकी बहुत सारी ड्यूटीज़ होती हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं। बट अब हम ये देखते हैं कि गवर्नमेंट जो है वो ये सभी काम किस तरह कर पाती है, राइट। तो गवर्नमेंट जो है वो डिफरेंट लेवल्स में वर्क करती है, ठीक है। तो गवर्नमेंट पे मेन तीन लेवल हैं, राइट। तो फर्स्ट है local level, then level of the state, state level हो गया, एंड देन नेशनल लेवल। तो सबसे नीचे हो गया लोकल लेवल, उसके ऊपर स्टेट लेवल, देन सबसे ऊपर national level, राइट। तो लोकल लेवल मतलब हो गया जैसे कि आपकी विलेज हो गई, आपके टाउन या फिर लोकेलिटी हो गई। स्टेट लेवल मतलब कि पूरी की पूरी कोई स्टेट है, राइट, जैसे कि उत्तर प्रदेश हो गया, बिहार हो गया, राइट, हरियाणा या असम हो गया। तो इस तरह पूरी स्टेट वो हो गया स्टेट लेवल। और नेशनल लेवल मतलब कि पूरी कंट्री, जो कि हमारी हो गई इंडिया, राइट। सो पूरी कंट्री के लेवल पर। तो जैसे कि मैं आपको मैप्स में दिखाती हूँ, तो जैसे कि हमारी पूरी कंट्री जो है वो different different states and union territories में बटी हुई है, राइट। अब वो स्टेट्स एंड यूनियन टेरिटरीज भी आगे डिस्ट्रिक्ट्स में बटी हुई हैं। जैसे कि आपको ये जो छोटे छोटे डिविजन्स दिख रहे हैं ना स्टेट्स में, हियर, ये जैसे मान लो ये उत्तर प्रदेश है येलो कलर का, तो ये इंडिया का एक पार्ट हो गया, और क्या नाम है स्टेट का, उत्तर प्रदेश। अब ये उत्तर प्रदेश भी आगे आप देखोगे छोटे छोटे डिविजन्स हो रखे हैं इसके, राइट। ये देखो ये क्या है, इसके डिस्ट्रिक्ट्स हैं। तो ये हो गया लोकल लेवल। तो वो गवर्नमेंट जो कि आपके विलेज लेवल पर, टाउन लेवल पर या फिर डिस्ट्रिक्ट लेवल पर काम करेगी, वो हो गई आपकी local government, right, local level की गवर्नमेंट। एंड जो गवर्नमेंट आपके पूरे स्टेट लेवल पर काम करेगी वो हो गई आपकी स्टेट लेवल गवर्नमेंट। और फिर एक गवर्नमेंट जो है वो पूरे कंट्री लेवल पर काम करेगी, पूरी कंट्री के लिए काम करेगी, तो वो गई आपकी national level government, राइट। तो ये सभी डिवीजन क्यों बनाए गए हैं, ताकि कामों को और ज़्यादा आसानी से किया जा सके। अब देख लो कोई बड़ा सा काम है, वो एक बंदा तो आसानी से नहीं करता है, बट अगर हम ग्रुप में करते हैं और सबको अलग अलग काम डिवाइड कर देते हैं तो वही काम काफ़ी आसानी से हो पाता है और काफ़ी अच्छे से हो पाता है। तो इसीलिए ज़रूरी हो जाता है कि हमारी अलग अलग लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट हो और हमारी कंट्री के इतने सारे हम पार्ट्स में बांट दें ताकि उसका जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो काफ़ी अच्छे से चल पाए। सो, आने वाले चैप्टर्स में हम ये देखेंगे कि ये जो local government है वो काम किस तरह करती है, वो किस तरह फंक्शन करती है। और आने वाली क्लासेस में हम ये देखेंगे कि जो बाकी लेवल की गवर्नमेंट है, जो कि state level and national level government है, वो किस तरह काम करती है, राइट।